हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल RTS STUDY पे। दोस्तों आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं एसएससी एमटीएस एंड हवलदार के लिए जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट नंबर वन करेंगे और ये जीके जीएस आपको फुल डिटेल के साथ देखने को मिलेगा। टोटल करेंगे इसमें 20 क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होगा। तो आप लोग बताइएगा लास्ट में कि इस बीच में आपको कितना सही हो रहा है और कितना गलत हो रहा है। आपको जिस क्वेश्चन का आंसर आ रहा है कमेंट में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको अगला वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो क्वेश्चन नंबर वन में कह रहा है कि भारत ने 5 जून 2022 को स्विट्जरलैंड के लुसाने में पहली एफआईएच हॉकी चैंपियनशिप जीतने के लिए फाइनल में किसको हराया है? तो भारत ने हरा दिया है तो पोलैंड को हरा दिया है। छः चार से भारत ने पोलैंड को एफआईएच हॉकी चैंपियनशिप में फाइनल में हरा दिया है पोलैंड को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ब्रुनेई देश की राजधानी है? तो इस चारों में से बताना है कि कौन ब्रुनेई देश की राजधानी। दोस्तों आप लोगों को जिसका आंसर आ रहा है उसी समय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो यह जो ब्रुनेई देश की राजधानी हो जाएगा तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला जो दे रखा है बंदर सेरी बेगावान, यह ब्रुनेई देश की राजधानी हो जाएगी। बात करें ब्रुनेई देश के बारे में तो ब्रुनेई देश एक महाद्वीप एशिया और ब्रुनेई द्वीप पर स्थित एक देश है और इसकी राजधानी है बंदर सेरी बेगान है। और बात करें यह अल मनामा किसकी राजधानी है तो अल मनामा जो है, जो ऑप्शन नंबर ए में जो दे रखा है यह आपको जो बहरीन की राजधानी है। और ये जो सी नंबर में आपको दे रखा है बिशेक, बिशेक किसकी राजधानी है तो यह किर्गिस्तान की राजधानी बिशेक हो जाएगा। और बात करें रबात, रबात किसकी राजधानी है तो यह मोरक्को की राजधानी रबात हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर। तीन नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखी गई थी? तो ये चारों में से बताना है कि कौन सी पुस्तक भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखी गई थी। तो जो कि आपको ऑप्शन नंबर आपको सी में दिख रहा है कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, ये आपको भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया था। तो इसका right answer option number C हो जाएगा। ठीक है, और ये पुस्तक आपको 1936 में आपको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखा गया। और बात करें कि डॉक्टर भीमराव द्वारा आपको लिखा गया इंपॉर्टेंट पुस्तक कौन कौन से हैं, तो इनको द्वारा लिखा गया इंपॉर्टेंट पुस्तक की बात करें तो मूक नायक जो साप्ताहिक है वो 1920 में आपको प्रकाशित किया गया था। और दूसरी है कि जनता, ये भी साप्ताहिक है, 1930 में प्रकाशित किया गया था। और है कि द अनचेप्टेबल्स जो कि आपको 1948 में इसको प्रकाशित किया गया था। और एक और है बुद्ध या कार्ल मार्क्स, ये आपको 1956 में प्रकाशित किया गया था। ये आपको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखी गई ये सारी पुस्तक, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें चार नंबर। चार नंबर में आपको दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक में नहीं है। तो ये चारों में से बताना है कि कर्नाटक में इसमें से कौन नहीं है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है कि हम्पी, दो में दे रखा है कि दुदुमा जलप्रपात, तीन में देखा यानी कि सी में दे रखा है मैसूर पैलेस और डी में दे रखा कि बैनर, बैनर घाटा राष्ट्रीय उद्यान। तो इसमें से जो आपको जो कर्नाटक में स्थित नहीं है या तो, तो ये आपको जो बी में दु, दुदुमा दुदुमा जो जलप्रपात है ये आपको कर्नाटक में स्थित नहीं है, ठीक है। और ये बात करें कि यह भारत के सबसे ऊंचे झरनों में से एक है और जो उड़ीसा के कोरापुट जिले में बारीगांव गाँव में स्थित है यह दुदुमा जलप्रपात, ठीक है दोस्तों। तो ये चार नंबर का बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर। पाँच नंबर है कि कर्नाटक के संसदीय सीटों यानी राज्यसभा की संख्या कितनी है। तो कर्नाटक की जो संसदीय सीट है जिसे राज्यसभा उसकी संख्या जो है तो इसकी संख्या है बारह है, जो कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि कर्नाटक के संसदीय सीटों की संख्या बारह है। और बात करें कि कर्नाटक में जो बारह ये सीट है और संविधान में इसकी सदस्यता की कुल सीमा दो सौ पचास है, कितनी है तो दो सौ पचास इसकी है। हालांकि वर्तमान में इसमें दो सौ पैंतालीस सदस्य हैं, ठीक है। और बात करें कि इसमें आपको उत्तर प्रदेश की राज्यसभा की सीट, तो उत्तर प्रदेश में आपको इकतीस हो जाएगा। और आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में आपको हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, और जबकि बिहार में राज्यसभा में करें तो सोलह सीट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है कि छः नंबर की बिहार निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। तो ये चारों में से बताना है कि बिहार इसमें से किसके साथ साझा नहीं करता है, पश्चिम बंगाल के साथ, झारखंड के साथ, उत्तर प्रदेश के साथ, उड़ीसा के साथ। तो यह जो बिहार जो सीमा नहीं साझा करता है तो यह उड़ीसा के साथ नहीं करता है। तो डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा कि बिहार उड़ीसा के साथ नहीं करता है, जबकि बिहार तीन राज्यों और एक देश के साथ अपनी ही सीमा साझा करता है, जो कि आपको साझा करता है उत्तर, उत्तर प्रदेश से, झारखंड से, पश्चिम बंगाल से और देश में कहे तो नेपाल से ये साझा करता है। जबकि बिहार के केवल सात जिले हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। वो जिला कौन कौन से है तो वो जिला पश्चिम चंपारण है, पूर्वी चंपारण है, सीतामढ़ी है, मधुबनी है, सुपौल है, अररिया है, किशनगंज है। ये आपको सात जिला है जो बिहार का, जो कि आपको नेपाल देश के सीमा से ये साझा करता है, यानी कि सटा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें सात नंबर की, तो सात नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि लक्ष्मण मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित है, इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था। तो लक्ष्मण मंदिर कहाँ है तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है। तो एक इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था, तो इसका निर्माण यशोवर्मन द्वारा किया गया था, जो कि ऑप्शन नंबर ए दे रखा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा कि लक्ष्मण मंदिर यशोवर्मन द्वारा किया गया था। और यह जो लक्ष्मण मंदिर यह दसवीं शताब्दी में यशोवर्मन द्वारा स्थापित एक हिंदू मंदिर था। यह खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है। और बात करें तो यह वैकुंठ विष्णु को समर्पित है, जो भगवान विष्णु का एक रूप है लक्ष्मण मंदिर, ठीक है। तो सात का ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन है कि कंबुज में स्थित अंकोर वाट का विष्णु मंदिर किसने बनाया?
तो यह जो अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? तो यह कंबुज में है, विष्णु विष्णु जी का ये मंदिर है। तो ये किसने बनवाया? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि सूर्यवर्मी प्रथम, दो में दे रखा है कि जयवर्मा जयवर्मा फोर्थ, और सी में दे रखा है कि सूर्यवर्मा द्वितीय, और डी में दे रखा है यशोवर्मा थर्ड। तो यह जो कंबुज में स्थित अंको अंकोर वाट का जो विष्णु मंदिर है यह जो बनवाया तो यह किसके द्वारा बन गया? तो यह आपको जो ऑप्शन नंबर सी में सूर्यवर्मा द्वितीय है इसके द्वारा बनाया गया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा आठ नंबर का। और यह जो यह सम्राट सूर्यवर्मा द्वितीय के शासनकाल के दौरान बनाया गया था। और बात करें तो यह मूल रूप से अमीर साम्राज्य के लिए भगवान विष्णु के लिए एक हिंदू मंदिर के रूप में बनाया गया था और जिसे धीरे धीरे बारहवीं शताब्दी के अंत में बौद्ध मंदिर में परिवर्तित कर दिया गया था। और बात करें कि विष्णु मंदिर अंकोर वाट कंबोडिया जिले के कंबुज नाम के जाना जाता था और जिसका पुराना नाम यशोधरपुर है। क्या क्या था, था इसका पुराना नाम यशोधरपुर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें नौ नंबर की, तो नौ नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि दुनिया का एकमात्र देश जिसका ध्वज वर्गाकार या आयताकार नहीं है वह कौन सा देश का है? तो ए में दिया है पाकिस्तान, बी में चीन, सी में श्रीलंका और डी में नेपाल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो डी हो जाएगा। डी जो यानी कि नेपाल का जो झंडा है तो यह त्रिभुजाकार आकार का है, न कि यह वर्गाकार या आयताकार नहीं है। जबकि यह जो पाकिस्तान, चीन और श्रीलंका है इसका आयताकार या वर्गाकार आकार में इसका अथी क्या कहते हैं ध्वज इसका है, यानी कि फ्लैग है। बात करें नेपाल का, तो नेपाल का राष्ट्रीय ध्वज त्रिकोण आकार का, यानी कि आपको क्या कहते हैं त्रिकोण आकार का जो होता है ऐसा आकार का, सॉरी ऐसा नहीं, ऐसे आकार का इसका डबल त्रिकोण आकार का इसका नेपाल का झंडा है। और नेपाल का झंडा एकल एक सॉरी एक नेपाल का जो झंडा है दो एकल पैनों का एक संयोजन है, जैसे कि ये है जो दो, दो एकल पैनल का ये संयोजन है। और इसे 16 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ को अपनाया गया था। कब अपनाया गया था? 16 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ को। और नेपाल के राष्ट्रीय ध्वज को लाल रंग ने, नेपाली लोगों की बहादुरी को दर्शाता है और राष्ट्रीय ध्वज में नीली सीमा शांति और सद्भावना का प्रतिनिधित्व करती है। और नेपाल की राजधानी की बात करें तो नेपाल की राजधानी काठमांडू हो जाएगा और यह विद्या देवी भंडारी नेपाल की वर्तमान राष्ट्रपति हो जाएगी और शेर बहादुर देउवा जो है नेपाल के वर्तमान प्रधानमंत्री हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला नंबर दस नंबर। दस नंबर में कह रहा है कि विश्व में एक से अधिक नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली एकमात्र महिला कौन है? तो विश्व में जो एक से अधिक नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला की बात हो रही है तो यह महिला है मदर टेरेसा, जो कि ऑप्शन नंबर आपको सॉरी मदर टेरेसा नहीं, इसका right answer option number B हो जाएगा मैरी एस्कोलो एस्क्लोडोलस्का कुरी, यानी कि मैडम कुरी जिसके नाम से जाना जाता है। ये आपको विश्व में सबसे अधिक नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला है और इसे दो बार भौतिक में 1903 का नोबेल पुरस्कार और रसायन विज्ञान में 1911 का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसका right answer option number B हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ग्यारह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक एकमात्र मिश्रित यानी कि प्राकृतिक और सांस्कृतिक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? तो ये चारों में से बताना है। ए में दे रखा है राजस्थान के पहाड़ी किले, बी में दे रखा है कि भीमबेटका के रॉक शेल्टर और सी में दे रखा है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और डी में दे रखा है कंचनजंगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कंचनजंगा है, जो भारत का एकमात्र मिश्रित यानी कि प्राकृतिक और सांस्कृतिक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान जिसे कंचनजंगा संरक्षित जैव मंडल भी कहा जाता है और एक राष्ट्रीय पार्क और भारत का सिक्किम में स्थित एक संरक्षित जैव मंडल है, ठीक है। और इसे जुलाई 2016 में यूनेस्को को विश्व धरोहर स्थलों के सूची में अंकित यानी कि शामिल किया गया था, जो कि भारत का पहला मिश्रित धरोहर स्थल बन गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर। बारह नंबर में कह रहा है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय हर साल राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार आयोजित करता है? तो ये इनमें से चारों में से बताना है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय हर साल राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार आयोजित करता है। तो यह जो आयोजित करता है तो यह करता है सूचना और प्रसारण मंत्री करता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भारत के सबसे प्रमुख फिल्म पुरस्कार समारोह है, ठीक है। और उन्नीस सौ चौवन में स्थापित राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार उन्नीस सौ तिहत्तर से भारत सरकार के फिल्म समारोह निदेशालय द्वारा भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव और भारतीय पैनोरमा के साथ प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर। तेरह नंबर में कह रहा है कि शिक्षा मंत्रालय ने युवा लेखकों को सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री योजना युवा शुरू की है, इसमें युवा का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? तो यानी कि युवा का इसमें फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है कि young upcoming and versatile authors, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें तीस वर्ष से कम आयु के युवा को नमोदित लेखकों को प्रशिक्षित किया जाएगा, ठीक है। और युवा का पूर्ण नाम क्या है? तो यही young upcoming and versatile authors हो जाएगा। और यह unsung heroes, freedom fighters, unknown and क्या है तो अननोन एंड फॉरगॉटन प्लेस जैसे विषयों पर लेखकों की युवा पीढ़ी की दृष्टिकोण को सामने लाने के लिए इंडिया एड्रेस 75 प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला है चौदह नंबर। चौदह नंबर में कह रहा है कि हर साल किस किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है? तो हर साल जो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस जो मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है बारह अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
तो बात करें तो यह कब से मनाया जाता है? तो उन्नीस सौ निन्यानवे से संयुक्त राष्ट्र ने इस दिन को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस को मनाने के रूप में फैसला लिया। और बात करें तो यह संयुक्त राष्ट्र महासभा में लिस्बन में युवाओं को कल्याण के लिए जिम्मेदार मंत्रियों के विश्व सम्मेलन द्वारा की गई एक सिफारिश पर आधारित था। और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त 2000 को मनाया गया था। और राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम 2022 में it's all in the mind है। क्या है? तो it's all in the mind ये 2022 का युवा दिवस का थीम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें पंद्रह नंबर की, तो पंद्रह नंबर में है कि पहली महिला मुख्यमंत्री वर्ष उन्नीस में नियुक्त की गई थी, उन्हो-, उन्होंने किस भारतीय राज्य सरकार के नेतृत्व किया था? तो यह जो नेतृत्व किया था तो यह किया था उत्तर प्रदेश को नेतृत्व किया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरसठ में उत्तर प्रदेश राज्य में पहली महिला मुख्यमंत्री नियुक्त की गई थी और मुख्यमंत्री बनने वाली पहली महिला सुचेता कृपलानी थी। और सुचेता कृपलानी स्वतंत्र भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी और वह कानपुर निर्वाचन क्षेत्र से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में चुनी गई थी। और बात करें उन्होंने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री यानी भारत के लिए किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर। सोलह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली महिला कैबिनेट मंत्री बनी थी? तो यह बनी थी अमृत कौर बनी थी। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा अमृत कौर। और राजकुमारी बिजली अमृत कौर अहलूवालिया एक भारतीय कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ बनी और वह भारतीय संविधान सभा की सदस्य बनी। और बात करें तो वह 1930 में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की सचिव रही और 1931 से 1933 तक महिला संघ की अध्यक्ष भी रही। और बात करें तो वह 1938 में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की अध्यक्ष बनी और 1950 में वह विश्व स्वास्थ्य सभा की अध्यक्ष चुनी गई। और बात करें तो स्वास्थ्य मंत्री के रूप में कौर ने भारत में मलेरिया का खुलासा करने के लिए पहले दर विपणन अभियान का नेतृत्व किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें से कौन सी नदी मुख्य रूप से दक्षिण अफ्रीका में बहती है? तो इस चारों में से बताना है कि कौन सी नदी दक्षिण अफ्रीका में बहती है। तो ऑप्शन नंबर चार वाला जो आंसर हो जाएगा ऑरेंज नदी या दक्षिण अफ्रीका में बहती है। तो सत्रह का डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात करें कि ऑरेंज नदी का मुख्य रूप दक्षिण अफ्रीका में बहती है। और बात करें कि यह दक्षिण अफ्रीका की सबसे लंबी नदी है। क्या है? तो दक्षिण अफ्रीका की यह सबसे लंबी नदी है। और नाइजर नदी यह पश्चिम अफ्रीका में बहती है और यह अफ्रीका से तीसरी सबसे लंबी है, ठीक है। और कांगो नदी की बात किया जाए तो कांगो नदी यह उत्तर पूर्वी अफ्रीका में उत्तर की ओर बहने वाली और दुनिया की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर। अठारह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि मलेशिया की मुद्रा क्या है? तो मलेशिया की मुद्रा बताना है कि इसमें क्या है। तो यह जो मलेशिया की मुद्रा है तो मलेशियाई रिंगिट है, जो कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मलेशिया की मुद्रा। और इसे आगे एक सौ सेन में विभाजित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगला उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर में कह रहा है कि एनसी बडोलोई इंडोर स्टेडियम किस राज्य में है? तो यह जो एनसी बडोलोई इंडोर स्टेडियम जो है तो यह है असम राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यह असम पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है जो अपने वन्यजीव पुरातत्व स्थलों और चाय बागानों के लिए जाना जाता है असम, ठीक है। और यह पश्चिम में असम के सबसे बड़े शहर गुवाहाटी में रेशम के बाजार और पहाड़ी की चोटी का कामाख्या मंदिर यहाँ है। और बात करें तो यह उमानंद मंदिर ब्रह्मपुत्र नदी में मयूर द्वीप पर स्थित है, ठीक है। और असम की राज्य की राजधानी है तो यह दिसपुर असम राज्य की राजधानी हो जाएगा, ठीक है। और गुवाहाटी का एक उपनगर है, ठीक है। गुवाहाटी का एक क्या है तो उपनगर, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर और लास्ट क्वेश्चन है कि सुभाष चंद्र बोस ने देश का नायक किसे कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस ने देश का नायक कहा था तो रविंद्रनाथ टैगोर को कहा था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इन्हें उन्होंने जवाहरलाल नेहरू के साथ इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की और उन्होंने 1943 में सिंगापुर में भारतीय सेना आज़ाद हिंद फौज का कार्यभार संभाला और वहां एक भारतीय अंतिम सर, सरकार की स्थापना की। बात करें सुभाष चंद्र बोस वे थे जिन्होंने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में संबोधित किया था और उन्होंने प्रसिद्ध नारे दिए थे, कौन कौन था? दिल्ली चलो और जय हिंद का नारा दिया था। और यह द इंडिया स्ट्रगल उनकी आत्मकथा थी। और बात करें तो उन्हें रविन्द्रनाथ टैगोर ने देश का नायक कहा था, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपको MTS havaldar के लिए आपको मोस्ट इंपोर्टेंट बीस क्वेश्चन, जो कि आपको उम्मीद है कि बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।